नमस्कार आच के इस रोजगार समचार में आपका स्वागत है अगनी वीड वायू भरती दोजार 24 के लिए भारती वायू सीना ने 3500 रिक्त पदों पर भरती मांगे है आविदन प्रक्रिया 17 जनवरी 24 से ही शुरू है और आविदन करने के अंतिन तारीक 6 परवरी 24 है एक चोक मिद्वार आउनलाइन तरीके से आविदन कर सकते हैं आविदन करने के लिए आपको इसके आधिकारिक वैबसाइट अगनीपत वायू.cdac.in पर जाना होगा आविदन के लिए एक चोक मिद्वारों से आविदन सुलक के रूप में 550 उर्पे लिए जाएंगे साथी GST का भुकतान भी ऑनलाइन तरीके से ही करना होगा आविदन सुलक का भुकतान आप पेमेंट गेटवे के जरिए डेविट कार, क्रेडिट कार या इंटरनेट बैंकिंग के जरिए भी कर सकते हैं चलिए अब आपको हम बताते हैं इस भरती के लिए मिद्वारों के योगिता के बारे में तो सबसे पहलों मिद्वारों ने बारवी में मैथ, फिजिक्स और इंग्लिस में 50% अंके साथ पास किया हो फिर आगे इंजिनियरिंग में मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोनिक्स, आटो, मोबाइल, कम्प्यूटर साइन्स, इंस्टुमेंटेंसन, टेक्नोलोजी और इंफॉमेशन टेक्नोलोजी किसी ब्रांच में भी 50% अंकों के साथ 3 साल का डिप्लोमा कोर्स कर रखा हो हालां कि इस संबंदित अधिक जानकारी के लिए आप इसके अधि सूजना को भी देख सकते हैं वहाँ आपको इस भरती से संबंदित सभी विस्तित जानकारी मिल जाएंगी नोटिफिकेशन लिंक हमने अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है बात करें उमिदवारों के आईू सीमा की तो उमिदवारों के लिए नियुनतम उमर सारे 17 वर्स नि्र्धारित किये गए हैं वही इन की अधिकत्म उम्र 21 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए यानि उमिद्वारों का जन्म दो जन्वरी 2024 से पहले ना हुआ हो और ना ही दो जुलाई 2007 के बाद हुआ हो चलिए अब हम जानते उमिद्वारों के चैन प्रक्रिया के बारे में तो आपको बता दे कि इस भरती के लिए उमिद्वारों का चैन तीन चरणों में किया जाएगा दिसमें सबसे पहले computer आधारित परिक्षा होगी उसके बाद physical fitness यानि की सारीरिक दक्षता परिक्षा और अंतिम में adaptability टेस्ट और medical टेस्ट सामिल है ये online परिक्षा 17 मार्च 2014 को का उजित किये जाएंगे आई अब आखरी में हम बताते हैं सभर्ती के लिए चुकुमिद्वार online तरीके से आविदन कैसे कर सकेंगे लेकिन ध्यान रहे कि आविदन करने से पहले इस अधी सूचना को जरूर परने उसके बाद इसके आधिकारिक website पर जाएद इसकी जड़ उसका लिंक दिखेगा उसके बाद इसके होम पेज पर आते ही अगनिवीर इंटेक 125 का लिंक दिखेगा उस पर क्लिक करें इसे क्लिक करते ही आपको लॉग इन करने को कहा जाएगा लिए आपने लॉग इन नहीं किया तो यहां पर अपने इमेल आईडी को दर्ज करें पास के लिए फिलाल इतना ही हमारे साथ बने रहने के आपका धन्यवाद